नती द्रस्ति मावतू नती जणातू रूप वी जोपन अनुभव नहीं ते थिन जीव स्वरूप अत्वा तेहज आत्मा अत्वा हिंद्रिय प्राण मेच्या जूदो मानवो नहीं जूदो एंधान वड़ी जो आत्मा होय तो जणाय ते नहीं केम जणाय जो ते होय तो कटपट आदी हेम माटे छे नहीं आत्मा मेच्या मोख्षव उपाई ए अंतर शंकातलों समझाओ सदुपाई आस्यो ते हाथ्यास ते आत्मा ते हसमान पणते बन्ने भिन्न ते प्रगट लक्षणे आन आस्यो ते हाथ्यास ते आत्मा ते हसमान पणते बन्ने भिन्न ते जीम असीने म्यान जीव द्रस्टा छे द्रस्टिनों जी जाने छे रूप अबाय अनुभव धे रहे ते छे जीव स्वरूप छे इंद्रियो प्रत्यक ने निज निज विशयनुग्णान पाज इंद्रिना विशयनुप पण आत्मा ने भान तेहन जाने तेहने जाने निज निज इंद्रि प्राण। आत्मा नी सत्ता वडे तेह प्रवर्ते जान। सर्व अवस्था ने विशे न्यारो सदा जनाय। प्रगट रूप चैतन्यमै ए एंद्रान सदाय। घट पट आती चान तूम ते थी ते ने मान। चान नार ते मान नई कही एकी उब्नान। परम बुथि प्रुष देह मां स्थूड देह मति अल्प। देह होय जो आत्मां खटे नाम विकल्प। जडचे चैतन नो भिन्न छे एवड प्रगट स्वभाव। एक पणु पामे नहीं रणे कार द्वय भाव। आत्मा ने शंका करे आत्मा पोते आप। शंका नो कर नार ते अचरज एह अमाप। आना हस्तित्वना आपिकह प्रकार संभव तेनो आयशे अंतर करे विचार। विजी शंका आयत्या आत्मा नहीं अविनाश। देह योग थे उपजे देह वियोगे नार। अत्वा वस्तु शने कचे शने शने पलटाई ए अनुपव थे पण नहीं आत्मा ने यत्या। देह मात्र सैयोग थे वलि जडरूपी द्रश्य। जेतेनेना उत्पतिलै पूना अनुपववश्य। जेना अनुपववश्य। उत्पनलयनुग्णान। ते थी जूदाविना आयन के मेभान। जे सैयोग को देखिये ते अनुपवद्रश्य। उपजे नही सैयोग थे आत्मानित्य प्रत्यक्षब। जड थी चेतन उपजे चेतन थी जड थाय। एवो अनुपव कोईने क्यारे कदे नताय। कोई सैयोग थे नही। छेनी उत्पति थाय। नाश्रन तेनो कोईवा। ते थी नेत्य सदाय। प्रोथादी तरतम्यता। सर्पादिक नीमाय। पूर्व जन्म संस्कारते। जीव नीत्यतात्याय। आत्मा रवे नीत्यचे। पर्याय पल्टाय। बाळा दीवय त्राण्यन। जनान एक नेत्याय। अत्वा नानक्षणीकन। जीजानी वदनार। वदनारो तेक्षणीकनै। कर अनुभव नीर्थार। प्यारे ओई वस्तुनों। केवड होयन नाश। जेतन्यामे नाश्तों। केमा भडेत पाश। करता जीवन कर्मनों। कर्मज करता कर्म। अत्वा सहज स्वभावकां। कर्म जीवनों भर्म। आत्मा सदा संगने करे प्रकृति बंध। अत्वा इश्वर प्रेर्णां। तेथी जीव बंध। माटे मोक्ष उपायनों। कोई नहे तुझनाई। कर्म तणूं करता पणूं। का नहीं का नहीं जाय। ओयन चेतन प्रेर्णां। कोण ग्रहे तो कर्म। जड स्वभाव नहीं प्रेर्णां। जुओ विचारी धर्म। जो चेतन कल्तू नथी। नथी थतातो कर्म। ते थी सहज सभाव नहीं। ते मज नहीं जीव धर्म। केवल ओत असंग जो। भास्तततने नकें। असंग छे परमार्थ थी। पण निजभाने तें। करता इश्वर कोई नहीं। इश्वर शुद्ध स्वभाव। अथवा प्रेरकते गणे। इश्वर दोस प्रभाव। जेतन जो निजभानमा। करता आप स्वभाव। वर्ते नहीं निजभानमा। करता कर्म प्रभा। जीव कर्म करता कहू। पण भोकता नहीं सोय। शुद्ध समझे जड़ कर्म के। पढ़ परिणामी। पढ़ दाता इश्वर गणे। भोकता पणू सथाय। एम कहे इश्वर तनू। इश्वर पणू छचाय। इश्वर सेट थया विना। जगत नियम नहीं होई। पची शुबा शुब कर्म ना। भोग्य स्थान नहीं कोई। हाव कर्म निज कल्पना। माटे चेतन रूप। जीव वीर्य नीस पूरणा। ग्रहन करे धड़ दूप। जेर सुधा समझे नहीं। जीव खाय फड़ खाय। एम शुबा शुब कर्म नूम। भोक्ता पणू जणाय। एक राकने एक नुरूप। ए आदे जे भेद। कारण विनान कार्यते तेज शुबा शुब वेद्य। पड़ दाता इश्वरतनी एमान थी जरूर। कर्म स्वभावे परिण में थाय भोग थी दूर। तेते भोग्य विशेशिनां। स्थानक रव्य स्वभाव। गहन पात चेशिश्यां। कहि संक्षे पेशां। करता ओकता जीव हो। पण तेनो नहीं मोक्ष। वित्यो काळ अनन्त पण। वर्त मान थे दोश। शूब करे पड़ भोग्य वे देवादी गतिमाई। अशुब करे नरकादी पड़। कार्म रही तनक्याई। जेम शुबा शुब कर्म पत। छाण्या सफड प्रमाण। तेम निवृत्ते सफलता। माते मोक्ष सुजान। वित्यो काळ अनन्त ते। कर्म शुबा शुब भाव। तेह शुबा शुब शेदता। उपजे मोक्ष स्वभाव। तेहातिक सैयोगनों आत्यंतेक वियोग। सिद्ध मोक्ष शाश्वत्पदे निज अनन्त सुख भोग। वोय कतापी आक्षपद नहीं अविरोध उपाय। कर्मो काळ अनन्त ना। शाथी शेद्या जाय। अत्वा मत दर्शन घणा। कहे उपाय नेक। तेमा मत साचो कयो। बनेन एह विवेक। कही जातीमा मौक्ष शे। कया वेश्मा मौक्ष। एनो निश्य नाबने। अना भेदे दोष। तेतीम जणाय थे। मलेन मौक्ष उपाय। जीवादी चाण्यातन। शोपकारज थाय। पाची उत्तर थीथय। समाधान सर्वां। समझू मौक्ष उपायत। उड़े उड़े साथ आगे। जोड़े चूब आगे। समल